Hello friends, good evening. Toppers IAS club academy आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है मित्रों। कैसे हैं आप लोग? आज तो संडे था, आप लोग फन कर रहे होंगे, एंजॉय किए होंगे और साथ ही साथ में जो है अपने स्टडी को भी रिवीजन कर रहे होंगे मित्रों। फ्रेंड्स, आज एक महत्वपूर्ण, आज जो है संडे का दिन था और आज हम लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण दिन था क्योंकि आज जो है एपीओ की परीक्षा, एपीओ की प्रारंभिक परीक्षा जो है 2022 सकुशल आज संपन्न हो गई है मित्रों। और इस, इसमें जो है 50 क्वेश्चन जो जीएस के आए हुए थे, जो हमारे आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे मित्रों। चाहे हम लोग आरओ की परीक्षा दे रहे हैं या बीओ की परीक्षा या पीसीएस 2023 की परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा के लिए ये पेपर बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि जब आयोग जो है लोक सेवा आयोग के पेपर में अक्सर रिपीट, रिपीटेड क्वेश्चन जो है मतलब मिलते हैं, तो हम लोग जो है अगर यहाँ से एक दो क्वेश्चन भी अगर रिपीट हो गए तो हम लोगों के लिए वहाँ पर एक बहुत बड़ा रोल वो अदा करेंगे मित्रों। तो आइए हम लोग जो है एपीओ की परीक्षा को, परीक्षा का सॉल्यूशन फटाफट देख लेते हैं मित्रों। ये सीरीज बी है, ये सीरीज बी है मित्रों, जिसका कि हम लोग एनालिसिस करने जा रहे हैं मित्रों। तो इस सीरीज का जो बी सीरीज का जो पहला क्वेश्चन है मित्रों, यह है कि वर्तमान में भारत में हेडलाइन मुद्रास्फीति आधारित है। यह 2020 में भी जो है मित्रों यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ था, तो वहाँ से ये रिपीटेड क्वेश्चन है। यह है संयुक्त उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। संयुक्त उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर जो है हेडलाइन मुद्रास्फीति जो है मापी जाती है मित्रों। उसके बाद जो है दूसरा, दूसरा क्वेश्चन जो है, दूसरा क्वेश्चन जो है पंजाब के रोहतास दुर्ग का निर्माणकर्ता कौन था मित्रों? ये शेरशाह सूरी इसका आंसर है, राइट आंसर मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है मित्रों, ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है। इसमें दो स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसमें जो है बताना है कि एक ए सही है, आर सही है या दोनों सही है, व्याख्या करता है या नहीं करता है। कथन कारण वाले हैं कि नीचे दो कथन दिए हुए हैं जिसमें दूसरा कारण आर कहा गया है, कथन दूसरे को कारण आर कहा है। इसमें बताना है कि कौन सा कथन सही है और कौन सा व्याख्या करता है या नहीं करता है। तो पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, कथन ए है इसमें कि जेनेटिक्स या अनुवांशिकता माता पिता से संतानों तक वंशानुगति प्रतिरूप में लक्षणों की भिन्नता का अध्ययन होता है मित्रों, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। दूसरा इसका कारण या रीजन जो बता रहे हैं कि वंशानुगति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षणों के स्थानांतरण की प्रक्रिया होती है मित्रों। तो ये दोनों कथन सही है और दोनों जो है ए आर की जो है व्याख्या करता, सॉरी ए ये सॉरी ये ए आर दोनों सही है मित्रों और दोनों जो है आर ए की जो है इसमें सही व्याख्या करता है। ये इसका राइट आंसर है मित्रों, ये इसका राइट आंसर है मित्रों। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है मित्रों कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में विभिन्न राजनीतिक दलों विभिन्न राजनीतिक दलों के द्वारा जीते गए सीटों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन जो है सही नहीं है मित्रों। तो इसमें दिया है राष्ट्रीय लोकदल पहला ऑप्शन है, एट है, एट सीटें सही है, ये बिल्कुल सही है मित्रों। जनसत्ता दल लोकतांत्रिक पार्टी दो दो सीटें जीती है, ये भी सही है। और निर्बल इंडिया शोषित हमारा समाज, तो ये भी ये छः सीटें जीती है, ये भी सही है मित्रों। ये जो सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी जो है ये पाँच नहीं मित्रों बल्कि ये छः सीटें जीती थी, ये छः सीटें जीते थे। उसके बाद जो है पांचवा क्वेश्चन हमारा, पांचवा क्वेश्चन हमारा कि भारत के संविधान भारत के संविधान स्वीकृति की तिथि जो कि संविधान की उद्देशिका में वर्णित है, ये सीधा सीधा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की उद्देशिका या प्रिम्बल में लिखा हुआ है, ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है मित्रों इसका आंसर। उसके बाद जो है उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है मित्रों। इसमें जो है दाऊजी मथुरा सुमेलित है, लोधेश्वर बाराबंकी ये भी सुमेलित है, श्रृंगवेरपुर प्रयागराज ये भी सुमेलित है। ये जो सिंगी रामपुर मित्रों है ये श्रावस्ती नहीं बल्कि ये फर्रुखाबाद इसका राइट आंसर है मित्रों। उसके बाद जो है निम्नलिखित में से कौन सा विश्व की सबसे लंबी उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है मित्रों, ये इंडीज पर्वतमाला है जो कि दक्षिणी अमेरिकी कंटिनेंट में पड़ता है मित्रों। उसके बाद है निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के राष्ट्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जो है राष्ट्रीय विद्रोह कहा था, ये बेंजामिन डिजरेली है मित्रों। बेंजामिन डिजरेली डिजरेली बेंजामिन डिजरेली जो है इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को को जो है राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी मित्रों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों कि समुद्री ज्वार का कारण होता है, समुद्री ज्वार का यानी समुद्र में जो ज्वार भाटा आता है उसका कारण क्या होता है मित्रों। तो समुद्री ज्वार का कारण क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण की परस्पर पारस्परिक जो है क्रिया होती है मित्रों, हाँ, जिसमें सूर्य और चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण होता है संयुक्त रूप से जब एक रेखा में सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी आते हैं तो क्या होता है, तो वहाँ पर समुद्री ज्वार ज्वार उच्च होता है मित्रों। तो समुद्री ज्वार का कारण क्या है, गुरुत्वाकर्षण का पारस्परिक क्रिया। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अठारह सौ सत्तावन में किस वायसराय के शासनकाल में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना जो है की गई थी मित्रों। तो हम लोग देखते हैं लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी मित्रों। लॉर्ड डफरिन का जो कार्यकाल था मित्रों वो अठारह सौ चौरासी से लेकर जो है अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी तक, अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी तक था। तो इसी समय में जो अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी मित्रों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है मित्रों, ये मैचिंग वाला क्वेश्चन है और इस तरीके के क्वेश्चन जो है मित्रों पीसीएस में कई बार पूछा जा चुका है मित्रों इस प्रकार का क्वेश्चन। तो इसमें हम देख ले पांड्या, पांड्या जो है मदुरा का था मित्रों, पांड्या राजवंश मदुरा में था, ए का हो गया फोर, तो ए का हो गया फोर, तो फोर यहाँ पर भी है, फोर यहाँ पर भी है। यादव देवगिरी के थे तो बी का हो गया थ्री, तो बी का हो गया थ्री, यानी ये फोर और थ्री, यही ऑप्शन राइट है मित्रों, आगे हमें देखने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, question number twelve. Question number twelve मित्रों है कि तेज रफ्तार वाले वाहनों की जांच के लिए पुलिस के द्वारा प्रयोग किया जाने वाला रडार किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो डॉपलर प्रभाव पर जो है काम करता है मित्रों। ठीक है, तो ये जो है तेज रफ्तार के वाहनों की जांच करने के लिए डॉपलर प्रभाव का जो है प्रयोग पुलिस के द्वारा किया जाता है मित्रों। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियोमारा कास्त्रो निम्नलिखित में से किस देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति के रूप में चुनी गई है मित्रों? तो ये होंडुरस की राष्ट्रपति जो है चुनी गई है। होंडुरस ये सेंट्रल कैरेबियन क्षेत्र क्षेत्र का देश है मित्रों, जो कि दक्षिणी अमेरिका और उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट के बीच का जो क्षेत्र है वो कैरेबियन या सेंट्रल अमेरिका, मध्य अमेरिका कहा जाता है, वहाँ पर ये होंडुरस स्थित है। ये वहाँ की जियोमारा कास्त्रो वहाँ की जो है महिला प्रथम महिला राष्ट्रपति के रूप में चुनी गई है मित्रों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किसने बर्लिन में भारतीय स्वतंत्रता समिति की स्थापना जो है की थी मित्रों? तो इसका सही आंसर जो है लाला हरदयाल जी हैं। ये 1915 ईस्वी में जो है बर्लिन कमेटी बनी थी, इसे बर्लिन कमेटी बनी थी, भूपेंद्र नाथ यादव और लाला हरदयाल इससे जुड़े हुए थे। बाद में इसी का नाम जो है भारतीय स्वतंत्रता समिति के नाम से ये जानी गई थी मित्रों। तो इसकी स्थापना लाला हरदयाल जी ने किया था। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा प्रशांत महासागर की धारा नहीं है मित्रों? तो ये जो बेंगुला धारा है ये प्रशांत महासागर की जो है धारा नहीं है मित्रों, ये नामीबिया के पश्चिमी तट पर ये तट पर जो है बेंगुला धारा जो है बहती है। और बाकी ये सब धारा क्या है? ये सब प्रशांत महासागर की धाराएं हैं मित्रों। उसके बाद जो है अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने एहोल अभिलेख की रचना की थी? तो एहोल अभिलेख की रचना जो है रवि कीर्ति के द्वारा जो है की गई थी मित्रों। और इसी में जो है ये पता चलता है कि हर्षवर्धन का, हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच में युद्ध हुआ था, जिसमें जो है हर्ष की जो है पराजय हुई थी और उसका दक्षिणी विस्तार अवरुद्ध हो गया था मित्रों। उसके बाद मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी का उद्देश्य क्या था?
इसका उद्देश्य क्या था? दोहरी शासन प्रणाली को लागू करना, यानी केंद्र में और प्रांत में दोहरी शासन प्रणाली को लागू करना मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों का उद्देश्य था मित्रों। ठीक, बाकी ये आम जनता को राहत देना, अनुसूचित जनजाति को राहत देना, हिंदुओं को विशेष सुविधा देना, ये क्वेश्चन जो है, ये ऑप्शन जो है सही नहीं है। उसके बाद जो है अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो सही है मित्रों। तो पहला कथन है कि इसकी स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को की गई थी। तो मित्रों इसकी स्थापना 2 अक्टूबर को नहीं की गई थी, बल्कि जो है 12 अक्टूबर जो है उन्नीस सौ तिरानवे को की गई थी। इस वजह से ये ऑप्शन क्या है, गलत है। और दूसरा, यह एक सांविधिक निकाय है, हाँ यह एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये कथन सही है। तो इसमें केवल दो कथन जो है सही है, केवल दो जो है सही है मित्रों। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया का वास्तुकार जो है कौन था मित्रों? ये क्वेश्चन रिपीटेड है मित्रों, किसी एग्जाम में आया हुआ है होम्योपैथी वगैरह, पीसीएस में और आरओ में तो नहीं आया है, ये किसी, ये आया है, ये किसी होम्योपैथी वगैरह जो पहले एग्जाम हुए हैं अभी हाल ही में, हाल ही में एक विद इन वन ईयर्स, उसमें किसी में आया था ये क्वेश्चन कि मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया का वास्तुकार कौन था? तो जॉर्ज बिटेट था मित्रों, जॉर्ज बिटेट थे गेटवे ऑफ इंडिया के वास्तुकार थे। और 1913 ईस्वी में ये बना था, 1913 ईस्वी में gateway of gateway of India का ना, गेटवे ऑफ इंडिया बना था और जॉर्ज पंचम उस समय जो है ब्रिटिश किंग थे मित्रों। उसके बाद जो है अगला नेक्स्ट कथन है मित्रों कि B R Ambedkar, B R Ambedkar के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन सा कथन सही है? उन्होंने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का गठन किया था मित्रों, बिल्कुल सही है, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का गठन किया था। और उन्होंने 1945 ईस्वी में जो है people's education society of India की स्थापना की थी, ये भी सही है मित्रों। तो इसमें जो है दोनों कथन जो है सही हैं, इसमें जो है दोनों कथन जो है ए और बी जो है, इसमें ए और बी जो है दोनों कथन सही है मित्रों। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म दर के संदर्भ में, जन्म दर के संदर्भ में क्वेश्चन नंबर 21 है हमारा, जन्म दर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो सही है? नगरीकरण जन्म दर को कम करने में सहायक है, नगरीकरण कम, नगरीकरण जो है जन्म दर को कम करने में सहायक है मित्रों, सही क्वेश्चन है। और उच्च साक्षरता दर का निम्न जन्म दर से प्रत्यक्ष रूप से संबंध है, यानी जितनी साक्षरता होती है उतना जन्म दर कम होता है, ये भी सही है मित्रों। तो इसमें जो है दोनों कथन जो है सही है आपके, ए और दो दोनों सही है। ये आया हुआ क्वेश्चन है जिसमें आयोग ने इन दोनों आंसर को ए और बी दोनों को राइट माना था मित्रों।
उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वर्गीय लता मंगेशकर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो सही है मित्रों। वे वे उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में जो है दादा दादा साहब फाल्के पुरस्कार की प्राप्तकर्ता थी, बिल्कुल सही है मित्रों। उन्होंने राष्ट्रपति डॉक्टर प्रणब मुखर्जी से भारत रत्न जो है प्राप्त किया था, ये कथन सही नहीं है मित्रों। उन्हें जो भारत रत्न मिला था, इन्हें जो भारत रत्न मिला था मित्रों, ये उन्नीस सौ दो हज़ार एक में मिला था, ठीक। 2000 जो लता मंगेशकर को भारत रत्न जो है 2001 में मिला था मित्रों, और उस समय जो है के आर नारायण जो है राष्ट्रपति थे। एक मिनट, उस समय जो है के आर नारायण जी राष्ट्रपति थे हमारे उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2002 के बीच में मित्रों, ठीक है। तो ये कथन आपका गलत हो जाएगा, यानी इसका कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही है, तो कथन एक केवल सही है मित्रों, यानी इसमें जो है यानी इसमें जो है कथन केवल एक जो है सही है मित्रों, ठीक। उसके बाद भारत में बीमा क्षेत्र को संविधान की किस अनुसूची के तहत सूचीबद्ध किया गया था मित्रों, बहुत आसान क्वेश्चन था। तो तीन सूची होती है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो इसमें सातवीं अनुसूची में भारत में बीमा क्षेत्र को संविधान के किस अनुसूची में सूचीबद्ध किया गया है, तो जो बारह अनुसूचियां हैं उसमें सातवीं अनुसूची में जो है केंद्र, राज्य और समवर्ती सूचियों का उल्लेख मिलता है। तो यानी सातवीं अनुसूची में बीमा क्षेत्र का उल्लेख सातवीं अनुसूची में है। अगर आता क्वेश्चन सातवीं अनुसूची के किस अनुसूची, सातवीं अनुसूची के किस भाग में है, केंद्र, राज्य या समवर्ती, तब हम लोग उसका हम बताते कि संघ सूची में है, ठीक। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, नेक्स्ट क्वेश्चन 24 है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित जो है नहीं है मित्रों, ठीक। तो अनुच्छेद अनुच्छेद नाइन्टी थ्री या आर्टिकल 93 लोकसभा के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष से संबंधित है, बिल्कुल सही है मित्रों। आर्टिकल 89 जो है वो राज्यसभा के सभापति और उपसभापति से संबंधित है मित्रों, ये भी सही है। आर्टिकल जो 99 है मित्रों, या सदस्यों के द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान का उल्लेख, यह भी सही है मित्रों। ये आर्टिकल जो 98 है मित्रों, ये राष्ट्रपति भवन के सचिवालय से संबंधित नहीं है, बल्कि ये संसद संसद के सचिवालय से संबंधित है। संसद का जो सचिवालय है लोकसभा व राज्यसभा के राज्यसभा के सचिवालय से संबंधित है मित्रों, यानी 98 वाला गलत है। पेडोलॉजी का अध्ययन क्या होता है? ये मिट्टी का अध्ययन जो है पेडोलॉजी कहलाता है मित्रों, सीधा आसान क्वेश्चन था। उसके बाद जो मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मराठों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? शिवाजी की प्रशासनिक व्यवस्था उनकी खुद की निर्मित थी, बिल्कुल सही है मित्रों। रणजीत सिंह से भिन्न उन्होंने अपने प्रशासन में कोई विदेशी सहायता नहीं ली थी मित्रों, यह भी कथन सही है मित्रों। तो ये दोनों कथन सही है, ए और दो दोनों कथन सही है मित्रों।
ए और बी दोनों कथन सही है। तो पुष्यमित्र शुंग के संदर्भ में नेक्स्ट क्वेश्चन है 27 कि पुष्यमित्र, पुष्यमित्र शुंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ की जो है हत्या कर दी थी मित्रों, बिल्कुल सही है। एक सौ पचासी ईसा पूर्व में क्या किया था? शुंग वंश की स्थापना किया था मित्रों। यवनों को पराजित करने के बाद में उसने 20 अश्वमेघ यज्ञ किए थे मित्रों, ये कथन सही नहीं है। तो हमारा केवल क्या, इसमें केवल एक कथन जो है सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों कि फैथोमीटर, फैथोमीटर, फैथोमीटर का प्रयोग नापने के लिए होता है। क्या नापने के लिए होता है? सागर की गहराई को हम फैदोमीटर में जो है नापते हैं। फैथोमीटर या फैदोमीटर होता है मित्रों, इसे फैदोमीटर, इसे फैदोमीटर भी कहीं कहीं लिखा हुआ मिलता है। तो चाहे फैदोमीटर हो चाहे पैथोमीटर हो, दोनों ठीक है। 29 क्वेश्चन है, the, the dollar at the rate the dollar, the dollar ten trillion dream के लेखक कौन है? The ten trillion dream, the ten trillion dream के लेखक कौन है? तो सुभाष चंद्र गर्ग जी मित्र, सुभाष चंद्र गर्ग है मित्रों। ये भारत के क्या है, बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं। तो सुभाष चंद्र गर्ग जी, तो ये ten, ten trillion dollar dream नामक पुस्तक इन्होंने लिखी है मित्रों। उसके बाद क्वेश्चन है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूक्रेन की राजधानी कीव जो है निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? तो कीव किस नदी के किनारे स्थित है? नीपर नदी। नीपर नदी के किनारे जो है कीव जो है, यूक्रेन की राजधानी कीव जो है हमारी, वो नीपर नदी के किनारे जो है स्थित है मित्रों। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तारीख रसीदी, तारीख रसीदी के लेखक कौन थे मित्रों? तो ये मिर्जा हैदर दुगल-, दुगलत जी थे। मिर्जा हैदर दुगलत ये तारीख रसीदी के लेखक थे। ये हुमायूं के शाही फौज के जो है कमांडर थे मित्रों, यानी हुमायूं के समय के ये उनका जो फौज थी उसके कमांडर थे मिर्जा हैदर, हैदर दुगलत जी। इन्होंने तारीख रशीदी नामक पुस्तक की रचना की थी। 1921 में मित्रों प्रकाशित गांधी वर्सेस लेनिन नामक, नामक पुस्तक का लेखक कौन था मित्रों? तो एस ए डांगे था मित्रों, एस ए डांगे, श्रीपद अमृत डांगे। इनका फुल फॉर्म क्या है हमारा? श्रीपद अमृत डांगे, श्रीपद अमृत डांगे, श्रीपद अमृत डांगे जी जो है इसके, इसके जो है लेखक थे मित्रों। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है 33, जो नेक्स्ट क्वेश्चन 33 है मित्रों, ये हमें इसको जो है हमें मैचिंग करना है मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन जो 33 है इसका हमें जो है मैचिंग करना है। तो इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि सदस्यों की नियुक्ति और पदावधि लोक सेवा आयोग के कृत, और जो है लोक सेवा आयोग का व्यय, इसको हम अभी देख लेते हैं, इस क्वेश्चन को अभी हम लोग देख लेते हैं बाद में मित्रों। आगे हम देखते हैं, हम देखते हैं निम्नलिखित में से किसने मई 2022 में भारत का थल सेना का अध्यक्ष जो है, भारत का थल सेना अध्यक्ष जो है नियुक्त किया गया है। भारत का थल सेना अध्यक्ष जो है जनरल मनोज पांडे जी को जो है नियुक्त किया गया था मित्रों। उसके बाद जो है निम्नलिखित बारहवीं सीनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है मित्रों? तो हरियाणा ने जीता है। बारहवीं सीनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है मित्रों? हरियाणा ने जीता है। ये जो है भोपाल में संपन्न हुआ था मित्रों, और तमिलनाडु को हराकर जो है पहली बार हरियाणा ने बारहवीं सीनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का खिताब जीता है मित्रों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरित क्रांति शब्द का प्रयोग पहले निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया था मित्रों? हमने इसको मित्रों गूगल किया और गूगल के माध्यम से हमने देखा तो उसमें विलियम गॉड और नॉर्मन ई बोरलाग ये दोनों दिखा रहा है मित्रों। अब आगे आयोग इसमें क्या मानता है, ये आयोग के ऊपर है, इसे आयोग के ऊपर हम लोग छोड़ देंगे, ठीक है। आयोग, अब इसका आंसर आयोग बताएगा क्योंकि नेट पर इन दोनों लेखकों का सेम नेम मिल रहा है कि विलियम गॉड और नॉर्मन ई बोरलाग, विकीपीडिया पर दोनों साथ में दिखा रहा है मित्रों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, ये शहर दिया हुआ है, ये इधर नदी दी हुई है, हमें मिलाना है। तो हम पहले ही देखते हैं कोलोन शहर जो है वो राइन नदी पर स्थित है, तो एक हो गया फोर, एक हो गया फोर, आपका ऑप्शन वैसे ही निकल गया, एक का फोर एक ही है तो वैसे ही आंसर सही हो जाएगा मित्रों, ठीक। कोलोन राइन नदी पर स्थित है। अन्य अगर देखना तो देख लीजिए, बसरा जो है सत अल अरब पर स्थित है, यानी बी का हो गया टू, बी का हो गया टू। दिया दियार बाकिर ये टाइग्रस नदी पर स्थित है, टाइग्रस नदी पर स्थित है, सी का थ्री। और टिबकट्टू नाइजर नदी पर स्थित है, तो डी का हो गया वन, तो four two three one answer इसका हो जाएगा मित्रों। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों कि कार्बन रेशे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? कार्बन रेशे नए प्रकार के उच्च निष्पादन के पदार्थ होते हैं, बिल्कुल सही है मित्रों। और कार्बन रेशा इस्पात का प्रबल तथा अल्युमिनियम, कार्बन रेशा इस्पात से प्रबल तथा अल्युमिनियम से अल्युमिनियम से जो है हल्का होता है मित्रों। ये दोनों कथन सही है। अगर हम इसका एनालिसिस देखें तो ये पाँच गुना मजबूत होता है, किससे? कार्बन का रेशा वो इस्पात की तुलना में जो है पाँच गुना अधिक मजबूत होता है और दो गुना अधिक कठोर होता है, तथा इसका जो वजन होता है स्टील की तुलना में एक बटे चार होता है मित्रों। तो इस प्रकार से जो है इसका दोनों कथन जो है सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Next question जो हमारा है वो है थर्टी नाइन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने मार्च 2022 में आठवीं बार एशियाई बिलियर्ड्स का खिताब जीता है? तो पंकज आडवाणी है मित्रों, एक छत्र राज्य इनका रहता है पंकज आडवाणी जी का, जहाँ भी बिलियर्ड्स का नाम आए हम लोग पंकज आडवाणी आंख मूंद कर लगा देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, खूबसूरत क्वेश्चन डिजाइन किया था आयोग ने कि निम्नलिखित में से किस देश की सीमा कैस्पियन सागर के कैस्पियन सागर से जो है नहीं मिलती है मित्रों। ये रिपीटेड क्वेश्चन है और इसका आंसर हमारा उज्बेकिस्तान है मित्रों। अगर जब हम लोग मैप में देखेंगे तो उज्बेकिस्तान जो है इसकी जो है सीमा वो कैस्पियन सागर के साथ में जो है नहीं मिलती है मित्रों। एक मिनट जरा। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है forty one, next question forty one है कि किसने दिसंबर 1920 में जो है नागपुर के वार्षिक अधिवेशन में असहयोग आंदोलन के से असहयोग आंदोलन से संबद्ध प्रस्ताव रखा था मित्रों। कई बार का रिपीटेड क्वेश्चन है, चितरंजन दास जी इसका एक्यूरेट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों 42 कि अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? या अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत की चोटी है, बिल्कुल सही है मित्रों, माउंट किलिमंजारो में ही स्थित है। उसके बाद जो है या भूमध्य रेखा पर स्थित है, यह गलत है, यह भूमध्य रेखा पर स्थित नहीं है, भूमध्य रेखा पर माउंट केनिया स्थित है मित्रों, माउंट केनिया भूमध्य रेखा पर स्थित है, जो हम लोग मैप में देखेंगे तो इस प्रकार से इसका क्वेश्चन नंबर वन जो है सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम लोग देखें, आ, समुद्री घास का महत्वपूर्ण स्रोत होता है, आयोडीन का क्वेश्चन आयोडीन का होता है मित्रों, सीधा सीधा क्वेश्चन है कि समुद्री घास का महत्वपूर्ण स्रोत आयोडीन होता है, आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत होता है। उसके बाद छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपदों की सूची जैन ग्रंथ किस जैन ग्रंथ में मिलती है मित्रों? तो ये भगवती सूत्र में मिलती है। और बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र से मिलती है मित्रों। कई बार का रिपीटेड क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है मित्रों कि नेक्स्ट है हमारा कि दुनिया की सबसे तेज, दुनिया की सबसे शक्तिशाली अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल सरमत का सफलतापूर्वक परीक्षण निम्नलिखित में से किस देश द्वारा अप्रैल 2022 में किया गया है मित्रों? ये रूस के द्वारा किया गया था मित्रों, ठीक है। और ये एक हाइपरसोनिक मिसाइल है जो रूस के द्वारा जो है लॉन्च की गई थी। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के सदस्यों में निम्नलिखित में से कौन सा एक सदस्य इसका नहीं था मित्रों? तो केसी नियोगी जी जो है इसके सदस्य नहीं थे। बहुत आसान क्वेश्चन था क्योंकि केसी नियोगी जो है 1917 के दशक में ही जो है इनका देहांत हो चुका था मित्रों, तो ये आंसर इसका नहीं है। बाकी आ, बाकी ये तीनों जो है इसके सदस्य थे। पंद्रहवें वित्त आयोग के प्रोफेसर अनूप सिंह, डॉक्टर अशोक लाहिड़ी और रमेश चंद्र तीनों जो है पंद्रहवें वित्त आयोग के जो सदस्य थे मित्रों। ये 2021 से लेकर 2026 तक का इसका इसका जो है वो है 2021 से लेकर 26 तक की तक के लिए ये रिपोर्ट नवंबर 2020 में जो है प्रस्तुत की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन मित्रों कि दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी टू कि 2000 2022 अप्रैल से किस अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी को शीर्ष तैराकी संस्था फीना के द्वारा सभी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धाओं से नौ माह नौ माह तक के, नौ माह तक भाग लेने से इस आधार पर प्रतिबंधित कर दिया गया कि उसने रूस के राष्ट्रपति पुतिन की रैली में भाग लिया था। ये है मित्रों एवगेनी रावलो रायलोव एवगेनी रायलोव थे। इनको जो है नौ माह के लिए जो है फेनी, फीना के द्वारा जो है प्रतिबंधित कर दिया गया था। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित है मित्रों? कौन सा सुमेलित है मित्रों? ये सुमेलित है ब्रह्मांड। ब्रह्मांड के कुल ऊर्जा स्थिरांक, ब्रह्मांड के कुल ऊर्जा स्थिरांक है उष्मागतिकी का प्रथम नियम। उष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या कहता है कि उष्मा का ना तो ना तो सृजित किया जा सकता है, ना ही खत्म किया जा सकता है, बल्कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में उसे परिवर्तित किया जा सकता है। ये उष्मागतिकी का जो है प्रथम नियम है, ठीक है। तो और बाकी ये ऑप्शन जो है सही नहीं है मित्रों, सही सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा अफ्रीका की, निम्नलिखित में से कौन सी अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है? ठीक है, यहाँ पर मित्रों लॉन्गेस्ट लेक है, लॉन्गेस्ट लेक है, लॉन्गेस्ट लेक ऑफ अफ्रीका है मित्रों। यहाँ पर ये ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, तो वो कौन सी झील है? टंगानिका झील है मित्रों, विक्टोरिया झील नहीं है, टंगानिका झील है अफ्रीका की सबसे बड़ी झील मित्रों। उसके बाद भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? तो अनुच्छेद 110 में धन विधेयक को परिभाषित किया गया है। ये कई बार का रिपीटेड क्वेश्चन है मित्रों। तो इस प्रकार से हमने मित्रों APO 2022 की प्रारंभिक परीक्षा का जो 50 क्वेश्चन आया हुआ था हमने उनको जो है डिस्कस कर लिया है और हम लोग एक दो बार इसका जो है रिवाइज कर लेंगे मित्रों। और हाँ, हो सकता है एक दो क्वेश्चन जो है हमारे हमारे या किसी के द्वारा हो सकता है एक दो क्वेश्चन डिफर हो डिफर कर सकते हैं। इस बात की संभावना हमेशा बनी रहती है कि आयोग किस बात का, किस क्वेश्चन का कौन सा आंसर मानता है मित्रों। तो जब आयोग के ANSWER KEY आएगी ऑफिशियल की, तो आप जो है अपने पेपर को एक बार पुनः मिला लीजिएगा। वैसे हमारी ANSWER KEY जो है करीब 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 मान के चलिए 98% तक एक्यूरेट है, एक से दो क्वेश्चन में हो सकता है कोई समस्या आ सकती है, बाकी अट्ठानवे परसेंट तक एक्यूरेट है। और जब आयोग के ऑफिशियल की आएगी तो एक बार आप अपने उसको फिर से मिलान कर लीजिएगा और देख लीजिएगा, अगर कुछ क्वेश्चन डिफर हो तो उसको आप लोग सही कर लीजिएगा मित्रों। तो आप, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों, और आप यूँ ही पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बार बार अपना रिवीजन करते रहिए और एक दिन आप, आप ज़रूर सफल होंगे। ये हमारी आपकी शुभकामना है, हमारे और हमारे संस्थान की। जय हिंद, जय भारत। नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में।